नमस्कार चिल्ड्रन, इससे पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने एक्सप्लेनेशन किया था आ, गीतों की धुन, मिट्टी का सौंधापन, फसलों फसलों की लहलहाहट। आगे पढ़ते हैं। नाचने के लिए खुला आंगन, गाने के लिए गीत, हंसने के लिए थोड़ी सी खिलखिलाहट, रोने के लिए मुट्ठी भर एकांत। हाँ, नाचने के लिए खुला आंगन। कवित्री का मानना है कि आबादी और विकास के कारण घर छोटे होते जा रहे हैं। हम लोग शहरों में देखते हैं कि हम फ्लैट सिस्टम है, आंगन कितने लोगों के घर में होता है, मीन्स ना के बराबर। फ्लैट्स में तो आंगन होने का सवाल ही नहीं है, ठीक है। तो जो कवित्री चाहती हैं कि आबादी और विकास के कारण जो घर छोटे होते जा रहे हैं, लेकिन इसका प्रभाव गांव में ना पड़े। खुशी व्यक्त करने के लिए मनुष्य नाचता है, तो नाचने के लिए मीन्स खुशी व्यक्त कर करने के लिए, नाचने के लिए खुला आंगन हो, बना रहे। गाने के लिए गीत मीन्स खुशी व्यक्त करने के लिए मनुष्य गुनगुनाता रहे। हंसने के लिए थोड़ी सी खिलखिलाहट, खिलखिलाहट एक ऐसी हंसी जो जिसके पीछे कोई दर्द ना छिपा हो। कवित्री का मानना है आजकल जीवन जो है वो बहुत स्ट्रेस भरा हो गया है, ठीक। लोगों के पास खुशी कम दुख ज़्यादा है। उनकी हंसी के पीछे भी एक दुख का भाव छिपा रहता है या फिर छल कपट भरी रहस्यमयी मुस्कान होती है। पर कवित्री चाहती हैं कि एक मुक्त हंसी लोग हंसें और रोने के लिए मुट्ठी भर एकांत। अभिप्राय यह है कि कवित्री को ऐसा महसूस होता है कि आज मनुष्य संवेदन शून्य होता जा रहा है, मीन्स उसमें भाव नहीं रह गए हैं। इसलिए कवित्री चाहती हैं कि वो भाव शून्यता जो है वो मनुष्य में मनुष्य की ख़त्म हो जाए। मनुष्य मुक्त कंठ से हंसे, रोए, अपनी खुशी व्यक्त करे। बच्चों के लिए मैदान, पशुओं के लिए हरी हरी घास, बूढ़ों के लिए पहाड़ों की शांति। और और क्या चाहिए? बच्चों के लिए मैदान, खेलने कूदने के लिए बच्चों को आ, मैदान मिलना चाहिए।
बच्चे तभी उनका संपूर्ण विकास होता है बच्चों का जब उनको खेलने कूदने दिया जाए। तो उनको खेलने कूदने के लिए मैदान, पशुओं के लिए हरी हरी घास, बूढ़ों के लिए पहाड़ों की शांति। बुज़ुर्ग लोग जो हैं वो ज़्यादा शोरगुल में परेशान हो जाते हैं, ज़्यादा शोरगुल से उनके उनको हार्ट प्रॉब्लम्स होने लगती हैं। तो उन्हें जिस शांति की आवश्यकता है वो शांति शहरों में नहीं मिलती, वो शांति गाँव में बनी रहे, ऐसा कवित्री चाहती हैं। और इस अविश्वास भरे दौर में थोड़ा सा विश्वास, थोड़ी सी उम्मीद, थोड़े से सपने। और कवित्री चाहती हैं कि ये जो अविश्वास भरा समय है, मीन्स कोई भी एक दूसरे के ऊपर विश्वास नहीं करता, आ, लोग विश्वास करने पर भी विश्वास तोड़ देते हैं, तो ये जो ऐसा वातावरण बन गया है, इस वातावरण में कभी कवित्री चाहती हैं कि ये ख़त्म हो जाए, अविश्वास भरा दौर जो है वो ना रहे, और उसी इसी अविश्वास भरे दौर में वो थोड़ा सा विश्वास चाहती हैं, लोगों लोग जो हैं वो एक दूसरे पर विश्वास कर सकें, थोड़ी सी उम्मीद चाहती हैं कि जो ऐसा वातावरण बन गया है वो दूर हो जाए, जो एक ऐसा वातावरण जो लोगों को खुशी नहीं देता, ऐसा वातावरण जो हमने अपने चारों ओर बना लिया है वो हट जाए, थोड़े से सपने मनुष्य जिनको पूरा करने के लिए जी सके। आओ मिलकर बचाएं कि इस दौर में भी बचाने को बहुत कुछ बचा है अब भी हमारे पास। और कवित्री एक आशावादी विचार रखती हैं, उनको लगता है कि अभी भी बहुत कुछ बदल गया है, लेकिन फिर भी इस दौर में भी हमारे पास बचाने के लिए बहुत कुछ है जिसे हम बचा करके अपनी सांस्कृतिक धरोहर को बचा सकते हैं, हम अपने संस्कृति के अस्तित्व को बचा सकते हैं जिससे हमारी पहचान है। सो स्टूडेंट्स, इस ये पोएम यहाँ पर ख़त्म होती है और इसके इसका काव्य सौंदर्य मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। और काव्य सौंदर्य गज़ल कविता का भी छूट गया है, वो मैं इस कविता को पूरा फिनिश करने के बाद आप लोगों को करवाऊंगी। नमः शिवाय।